हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। दोस्तों आज हम हमारे किचन में बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। दोस्तों बहुत ही आसान रेसिपी है गाजर का हलवा, सभी बनाते हैं, पर दोस्तों आज हम इसे बहुत आसान तरीके में बनाएंगे। बहुत सारे लोगों को गाजर कसने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है, तो इस तरीके से बनाएंगे ताकि आपका सारा टाइम मैनेज हो जाए और स्वाद एकदम बाहर जैसा है। तो बिना किसी देरी के चलिए दोस्तों ये गाजर का हलवा बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों
गाजर का हलवा बनाने के लिए ये देखिए मैंने यहाँ पे गाजर ली है, एकदम फ्रेश गाजर का हम इसमें यूज़ करेंगे। और ये दो किलो गाजर है, इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। अब दोस्तों क्योंकि आज हम इसे बिना घिसे बना रहे हैं इसलिए मैं गाजर को इस तरीके से कट कर लूँगी। तो जितनी भी मैंने गाजर ली थी उन सबको हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने दो किलो गाजर को अच्छे से कट कर लिया, एकदम छोटा-छोटा ही हमको कट करना है। तो अब हम लेंगे मिक्सी जार। दोस्तों मिक्सी जार जो छोटा वाला आता है हम वो लेंगे और इसमें ये गाजर डाल देंगे। अब दोस्तों इसको ग्राइंड करने का एक तरीका होता है कि आप पहले मिक्सी जार को स्टार्ट कीजिएगा, फिर स्टॉप कीजिएगा, फिर स्टार्ट कीजिएगा और फिर स्टॉप कीजिएगा। ऐसे आपको इसको ग्राइंड करना है। ये देखिए हमने इसको ग्राइंड कर लिया। हाँ, इसके अंदर छोटे-छोटे मोटे-मोटे थोड़े पार्टिकल्स हैं, पर वो जब हम गाजर को बॉईल करेंगे तब वो सब पार्टिकल्स अच्छी तरीके से गल जाएंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से मैं अपने दूसरे बैच के गाजर को भी अच्छे से ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों बिल्कुल इसी तरीके से आप भी ग्राइंड कीजिएगा। ये देखिए परफेक्ट। अब हम इसी तरीके से सारे गाजर को अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये दो किलो गाजर अच्छे से ग्राइंड होकर तैयार है। दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। और गाजर लेते वक्त आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप रेड कलर के ही गाजर लीजिए। तो चलिए दोस्तों अब बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों गाजर का हलवा बनाने के लिए आज हम कुकर में इसको बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने डीप कुकर ले लिया है, हमको मोटे तले का कुकर लेना है। अब इसमें मैंने डाल दिया है एक टेबलस्पून घी, एकदम शुद्ध देसी घी हम इसमें डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे गाजर, जिसको हमने पहले से ही ग्रेट करके रखा है। तो जितना भी हमने गाजर ग्रेट किया था सारा एक ही टाइम पे डाल देंगे। तो ये देखिए दोस्तों इधर उधर गिर रहा है, पर आप इस बात का माइंड मत करना, मैं सब कुछ क्लीन कर दूंगी। तो जितना भी हमने गाजर लिया था वो सब मैंने इसमें डाल दिया है।
अब हम इसको अच्छी तरीके से स्टर करेंगे और गाजर को पहले हम अच्छे से भुनेंगे। तो करीबन पंद्रह मिनट के लिए मैं इसको अच्छे से स्टर करती रहती हूँ ताकि हमारा गाजर अच्छे से भुन जाए। गाजर की भुनाई करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। पंद्रह मिनट के बाद ये गाजर अच्छे से भुन चुका है। अब ये देखिए मैंने कुकर को बंद कर दिया है और हम एक सीटी आने का वेट करेंगे। तो दोस्तों लो फ्लेम पे हमारी एक सीटी आ ही चुकी है और आप देखिए गाजर का एकदम कलर चेंज हो चुका है, एकदम परफेक्ट ही हो चुका है। एक बारी और इसे अच्छे से स्टर कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो के जी दूध। ये हमने फुल फैट क्रीम वाला दूध लिया है। सारा दूध मैं एक साथ डाल देती हूँ और इसको हम एक बॉयल आने का वेट करते हैं, तब तक हम आगे की प्रिपरेशन शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ईमान दस्ता ले लिया, इसमें मैं पाँच से छः डालूंगी इलायची और इसे अच्छी तरीके से कूट लेंगे। और जो इलायची के छिलके हैं आप उसको चाय पत्ती में रख लीजिएगा, उससे क्या होगा कि वेस्ट भी नहीं होगा और चाय पत्ती का भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो हम छिलकों को सेपरेट कर लेते हैं और यहाँ पे ये इलायची पाउडर भी बनकर तैयार है, इसको हम एक बोल में निकाल लेते हैं। अब चलिए देखते हैं कि हमारा गाजर का हलवा कहाँ तक पहुँचा है। गाजर के हलवे में बॉईल आ चुका है, आप देख ही सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से स्टर करते रहेंगे, करीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसे अच्छे से स्टर करेंगे। और आप देख रहे हैं मैं स्पैचुला को दबा दबा के स्टर कर रही हूँ ताकि इसमें जो भी मोटे मोटे हों वो सब अच्छी तरीके से गल जाएं। पंद्रह से बीस मिनट के बाद हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर और अब हम इसको और अच्छी तरीके से स्टर करेंगे करीबन बीस मिनट के लिए। तो देखिए दोस्तों बीस मिनट के बाद ये देखिए सारा दूध अब हमारा कर चुका है, पर इस समय ये गाजर का हलवा तैयार नहीं हुआ है, अभी भी हमें इसे अच्छी तरीके से स्टर करते रहना है। तो जब तक हमारा गाजर का हलवा को मैंने दूसरे स्टोव पे रख दिया है, अब हम थोड़े ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून लिया है घी। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ये ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, जो कि इस तरह है। काजू है, बादाम है और किशमिश है, इसे अच्छे से हम स्टर कर लेंगे और इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ड्राई फ्रूट्स का कलर एकदम चेंज हो गया, ये एकदम तैयार है। अब इन ड्राई फ्रूट्स को हम हमारे कुकर में डाल देंगे। तो घी के साथ ही इसको डाल देंगे। एक बार ये अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों गाजर का हलवा अब इस समय इसका कलर एकदम चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे घर की बनाई हुई मलाई। इससे इसका टेक्सचर भी अच्छा आएगा, इसका स्वाद तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आने वाला है। तो ज़रूर डालिएगा घर की फ्रेश क्रीम और इसको अच्छे से स्टर कर लेते हैं। अब दोस्तों इसमें हम लास्ट में डालेंगे चीनी। तो यहाँ पे मैं दो बोल डाल रही हूँ चीनी के। आप कम या ज़्यादा अपने मन के मुताबिक कर सकते हैं, पर दो के जी अगर हम गाजर का हलवा बना रहे हैं तो उसमें दो बोल चीनी काफ़ी है। मैंने लास्ट में टेस्ट करके भी देखा था तो एकदम परफेक्ट था चीनी का मेजरमेंट। अब इसको अच्छे से स्टर कर लेते हैं और अब हम इसको 20 मिनट के लिए इसी तरीके से स्टर करते रहते हैं। दोस्तों 20 मिनट के बाद ये देखिए गाजर का रंग एकदम रेड रेड। अब हम इसमें मावा डाल देते हैं। एकदम हमको मार्केट जैसा बनाना है यार, हमको बिल्कुल मस्त ये गाजर का हलवा बनाना है। तो यहाँ पे हमने 30 ग्राम गाजर ये मावा डाल दिया है। इसको अच्छे से स्टर कर लेते हैं। और दोस्तों जब आप इसको टेस्ट करोगे ना, आपको लगेगा ही नहीं कि इसको आपने घर में बनाया है। हाँ मैं मानती हूँ टाइम ज़रूर लगा है इस गाजर के हलवे को बनाने में, मेहनत ज़रूर लगी, पर टेस्ट एकदम मार्केट जैसा है। तो ये देखिए गाजर का हलवा एकदम तैयार है। इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं।
शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा गाजर का हलवा बनकर तैयार है। देखा आपने आपका कितना टाइम बच गया और कितना ज़्यादा टेस्टी एकदम मार्केट जैसा लगा था। तो ये रेसिपी एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करिए। गाजर तो आ ही रही है, सर्दी का मौसम भी है, तो ज़रूर एक बार ट्राई करना। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको मिले मेरी वीडियो सबसे पहले। बाय, वापस मिलूंगी ऐसी एक नई और इनोवेटिव रेसिपी के साथ।